आए सुनते हैं आज की नई कहानी कहानी का मज़ा लेने के लिए इसे पूरा सुनिए मेरी बेटी का शोहर मुझ पर ही आशिक हो गया मेरे दामाद ने मेरे साथ वह रिश्टा बनाया जिसके बारे में कोई शरीफ शक्स सोच भी नहीं सकता मेरा नाम अमानत है मैं 30 साल की एक खुबसूरत औरत हूँ मेरी शादी 15 साल की उम्र में ही कर दी गई क्योंकि हमारे यहां ये रिवाज है कि बेटी जबान होते ही उसकी शादी करवा दी जाती है इसलिए इस वक्त मेरे जबान बच्चे भी हैं मगर उसके बावजूर भी मैंने अपने आपको इस तरह संभल कर रखा हुआ है कि अभी भी एक खुबसूरत औरत हूँ मेरा जिस्म काफी हद तक स्मार्ट है और मेरी हाइट 5 फीट 6 इंच लंबा है एक दिन मेरी बेटी सान्या मेरे सामने बैठी थी और वो परेशानी के हालत में देख रही थी मेरी बच्ची सान्या की आँखों में आ परेशान थी उस पर तो बड़े बड़े घबरा जाते हैं मेरी एकलती बेटी मेरे पास तो शहजादियों की तरह पली थी सान्या की शादी को तीन ही महीने हुए थे जब वसीम का रिष्टा सन्या के लिए आया और मैंने जब वसीम को देखा तो वह मुझे पहले ही नजर म भागए बाकी देख परक मेरे शोहर और देवरों ने भी कर ली थी लेकिन मेरी नजर भी अपने दामाद वसीम की शराफत भरे चहरे से धोखा खा गई थी मैं यह नहीं जानती थी कि वसीम की नजर मुझ पर थी और वह मेरे पर ही नजर रखता है मैं इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकती थी वासी ने खैंडसम लड़का था और हर तरह से मेरी बेटी का शोहर बनने के लिए सही था यूँ सिर्फ तीन महीने के अंदर ही मेरी बेटी सान्या की शादी वसीम से कर दी गई शादी के शुरू शुरू के दिन तो बहुत ही प्यारे गुजर रहे थे बच्ची मई के आती तो उसके चहरे पर जैसे मुस्कुराहत बिखरी होती थी लेकिन धीरे धीरे वसीम के रवेयाय में बदलावाने लगे और उसका रवेया सान्या से खराब होने लगा पहले तो मैंने उसको कोई अहमियत नहीं दी लेकिन अब मामला आगे बढ़ चुका था अपनी बेटी की आँखों में आशु बरदाश्ट नहीं कर सकती थी तो मैंने वसीम से बात करने का फैसला कर लिया आज दोपहर को मैंने वसीम को घर बुलवाया था लेकिन मैं नहीं जानती थी कि वसीम यानी मेरे दामाद की नियत मुझ पर खराब हो चुकी है मैंने वसीम के बिलकुल करीब होके पूछा और उसके जवाब मैं वसीम ने जो कुछ कहा मुझे सुनकर यकीन नहीं हो रह था महरत और ताज़ुक के मारे मूर्ती बनकर वसीम की शकल देख रही थी वसीम ने बोला की बात ये है कि मैंने ये शादी सिर्फ और सिर्फ आपकी वज़े से की है क्यूंकि मुझे तो आप अच्छी लगते थी जाहिर है मैं तो वसीम से शादी नहीं कर सकती थी मुझ तक वसीम को पहुँचने के लिए मेरी बच्ची को चारा बनाया गया था वसीम ने कहा मैं आपको पाना चाहता हूँ अमानत बेगम मुझको आपकी बेटी में कोई दिल्चस्पी नहीं है वसीम के मुस्कुराते हुए शब्द मेरे कानों में गूंड रहे थे और मैं गुंसुम बैठी थी कि जैसे काटो तो जिस्म से लहू भी न निकले वसीम यह कैसे मुम्किन है मैं तो तुम्हारी सास हूँ तुम्हारी मा जैसी है वसीम ने एक पर जोर देते हुए कहा जनता हूँ आप मेरी मा जैसी है लेकिन आप एक औरत भी तो हैं और मेरी तलब हर रिष्टे नाते से आजाद है और मैंने आपको साफ शब्दों में बता दिया है कि मैंने यह शादी सिर्फ आपको हासिल करने के लिए की है वसीम ने मेरा हाथ थाम कर कहा और उसके साथ वसीम ने मुझे अपनी तरफ खिंच कर अपने करीब बैठा लिया मैं तो घबरा गई वसीम को कहने लगी कि वसीम यह क्या कर रहे हो मैंने खुद को उस से दूर किया फिर वसीम ने कहा कि अगर आप मुझे ना मिली तो याद रखिएगा कि मेरा और सानिया का रिष्टा ऐसे ही बहन और भाई जैसा रहेगा अगर आप मेरी बात मानेंगी तो मैं सानिया की हर ख्वाहिश पूरी करूँगा मेरा बस यही कहना था कि अमानत बेगम मान गई और मेरी हर दिली ख्वाहिश पूरी की दोस्तो ऐसी ही ओसम कहानिया पढ़ने और सुनने के लिए हमारे चैनल ओसम कहानिया को प्लीज लाइक करना और अपने खुबसूरत दोस्तों के साथ शेय करना और सब्सक्राइब करना धन्यबाद